नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं नीलू व्यास। एक खबर जिसके बारे में हमने अभी पिछले हफ्ते ही बातचीत की थी और राजीव रंजन सिंह जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं उनके साथ बातचीत में ये सारी बातें सामने आई थी कि केंद्रीय मंत्री nitin gadkari के टच में है इंडिया अलायंस। आज कहीं ना कहीं वो खबर वैलिडेट होती हुई नजर आ रही है क्योंकि शिवसेना uddhav thackeray ग्रुप के जो हेड है यानी कि uddhav thackeray, उन्होंने आज खुला ऑफर nitin gadkari को दिया। लातूर में वो एक रैली में पब्लिक को संबोधित कर रहे थे और उस रैली में उन्होंने nitin gadkari को खुला ऑफर दिया। उन्होंने इस बात को लेकर हमला बोला कि जिस तरीके से nitin gadkari का अपमान हो रहा है, उनका पहली लिस्ट में नाम नहीं था, वो ठीक नहीं है। और उन्होंने ये कहा nitin gadkari को उस पब्लिक रैली में कि आप MVA ज्वाइन करिए, यानी कि महाराष्ट्र विकास अघाड़ी ज्वाइन करिए और आपको जिताना हमारी जिम्मेदारी है। ये बात नितिन, ये बात uddhav thackeray ने आज लातूर की रैली में कहा है कि आप BJP छोड़िए, आप MVA ज्वाइन करिए और आपको जिताना हमारी जिम्मेदारी है। उसके बाद सुप्रिया सुले का भी की भी एक प्रतिक्रिया आई है जो कि शरद पवार की बेटी है और एनसीपी की सांसद है। उन्होंने ये कहा कि nitin gadkari एक बहुत सम्मानजनक नेता हैं, कभी भी वो बदले की भावना से काम नहीं करते। हमारे सबके मन में बहुत ज्यादा सम्मान है nitin gadkari को लेकर। उन्होंने सुषमा स्वराज और अरुण जेटली का भी मेंशन किया, लेकिन आज जिस लहजे में nitin gadkari के लिए सारे जो MVA के जो लोग हैं, चाहे वो uddhav thackeray हो चाहे सुप्रिया सुले हो, वो जिस लहजे में बात कर रहे थे तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि इंडिया अलायंस यानी कि MVA, MVA जो कि हिस्सा है उसका, तो MVA ये चाहता है कि nitin gadkari MVA ज्वाइन करें। और इसको लेकर uddhav thackeray ने ये कहा कि पहली लिस्ट में BJP के nitin gadkari इतने बड़े नेता हैं जिन्होंने महाराष्ट्र में BJP के लिए पूरी जमीन तैयार की थी, आज उन्हीं का नाम लिस्ट से गायब है, तो हम आपको जिताएंगे, आप BJP छोड़िए। उन्होंने ये कहा कि महाराष्ट्र के लोग दिल्ली के अहंकार के आगे नहीं झुकते। ये बहुत बड़ी बात uddhav thackeray ने कही और जो सीधा BJP को कहीं ना कहीं चोट पहुंचाती है। और BJP जब से ये बयान आया है बौखला गई है और इसका सीधा साधा प्रूफ ये है कि देवेंद्र फडणवीस ने एक बयान दिया है। उन्होंने ये कहा कि nitin gadkari हमारे बहुत संवाद सम्मानजनक नेता हैं, जब महाराष्ट्र की सीटों का जब टाइम आएगा तो उसमें nitin gadkari टॉप पर उनका नाम होगा। लेकिन सवाल ये उठता है, और जिसके बारे में हमने अभी पिछले हफ्ते जो बातचीत की थी राजीव रंजन के साथ, उसमें भी ये बातें नजर में आई थी कि बैकडोर में ये बातें हो रही हैं कि अगर nitin gadkari को BJP ने टिकट नहीं दिया तो फिर वो इंडिया अलायंस में जा सकते हैं। उनकी तरफ से ये भी शायद ऑफर हुआ होगा कि इंडिया अलायंस में अगर वो जाएंगे तो nitin gadkari का जो कद है वो प्राइम मिनिस्टर के कद से कम तो नहीं है। तो फिर क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का प्रतिद्वंदी उनको माना जाता है, मोदी जी का प्रतिद्वंदी माना जाता है कि अगर मोदी प्रधानमंत्री नहीं बने तो BJP के अगले प्रधानमंत्री nitin gadkari होंगे, तो फिर सवाल ये उठता है कि अगर वो MVA में जाते हैं या इंडिया अलायंस ज्वाइन करते हैं, क्योंकि MVA इंडिया अलायंस का हिस्सा है, तो फिर क्या nitin gadkari को इंडिया अलायंस प्राइम मिनिस्टर बना सकता है? लेकिन आज uddhav thackeray के इस खुले ऑफर को हम किस तरीके से पढ़ें और इसके राजनीतिक मायने क्या हैं, आज खुद राजीव रंजन सिंह हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जिनके साथ हमने पिछले हफ्ते भी बातचीत की थी। राजीव, आपका बहुत-बहुत स्वागत है और अनम्यूट कर लीजिएगा। जो बात हम लोग पिछले हफ्ते कह रहे थे nitin gadkari के बारे में कि इसको लेकर नागपुर में बहुत चर्चा है कि इंडिया अलायंस वो ज्वाइन कर सकते हैं या इंडिया अलायंस के टच में है, आज एक तरीके से खुला ऑफर जो uddhav thackeray ने दिया है उसके राजनीतिक मायने क्या हैं?
राजनीतिक मायने यही है कि नरेंद्र मोदी का जो अल्टरनेटिव सब पूछते थे कि कौन है आफ्टर नरेंद्र मोदी, है ना, तो वो अब सबको समझ में आ रहा है कि भाई मोदी जी का भी अल्टरनेटिव है। यही होता है, देखिए परफॉर्मेंस यदि कोई करे, काम करे, तो आपको कोई भी पार्टी हाथों हाथ उठाने के लिए तैयार है। nitin gadkari जी ने इतना काम किया पिछले 10 साल में, जो भी इन्होंने विकास बोल के चलाया हर जगह कि हम विकास कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं ना, वो विकास रोड ही तो दिखाया गया है, और क्या विकास है? यदि आप देखिए तो 3 मंत्रियों को प्रोजेक्ट किया गया कि इन्होंने बहुत विकास किया है। एक है nitin gadkari जी, दूसरे अश्विनी वैष्णव और तीसरे आपके जयशंकर जी। किंतु यदि आप अश्विनी वैष्णव वैष्णव जी को देखेंगे रेल मंत्रालय, तो भारत के इतिहास में one of the biggest rail accident इनके टाइम में हुआ है। वो एक ब्लॉट लग गया इनके सर पे, तो वो ब्लॉट जल्दी जाने, जाने वाला तो है नहीं, तो क्या विकास किया गया इतने, मतलब वो किसी के समझ में नहीं आ रहा है। वहीं जयशंकर जी को देखिए, नेपाल और मालदीव जैसे छोटे-छोटे देश आंखें दिखा रहे हैं, तो ले दे के एक nitin gadkari ही एक पर्याय है जिनके कार्य को दिखा के पूरा मोदी गवर्नमेंट, एनडीए गवर्नमेंट ने वाहवाही लूटी है। अब काम करने के वक्त तो Gadkari जी और टिकट देने के वक्त आप, आप बोलो कि नहीं नहीं हम तो फर्स्ट प्रेफरेंस लिस्ट में नहीं, सेकंड थर्ड में जब कभी भी आएगा तो आपका नाम निकालेंगे या निकालेंगे। जिस तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज ने रिएक्शन दिया है, मोदी और अमित शाह को ये समझ में आ रहा है कि इनका अल्टरनेटिव, इनका पर्याय पार्टी के अंदर में एक बहुत बड़ा लीडर है, और यदि वक्त आया तो ये लीडर और तेजी से उभरेगा। पहली चीज। दूसरी चीज जो मैंने आपके उसमें लास्ट टाइम बोला था कि पूरी 48 की 48 महाराष्ट्र की सीटों पे समीकरण जो है वो बदल सकता है यदि इनको सिर्फ टिकट ना भी दिया तो, या उसके बाद ये इलेक्शन लड़े नहीं लड़े वो बात अलग है, किंतु यदि टिकट ना दिया तो पूरी 48 सीटें इंपैक्ट होंगी। और आप ये नीलू जी इस चीज को समझिए, महाराष्ट्रियन ब्राह्मण जिस जिस कास्ट से ही आते हैं, मात्र दो से तीन परसेंट इनकी जनसंख्या है महाराष्ट्र में। उसके बावजूद भी ये देश जो इतने कास्ट में बटा हुआ है, उसमें एक ऐसा नेता है जिसकी कास्ट कम होने के बावजूद भी आप देखिए उसका क्या मास इंपैक्ट है, उसकी फैन फॉलोइंग कितनी ज्यादा है, उसको लोग कितना चाह रहे हैं, और अपनी पार्टी के अंदर में उनका इतना बड़ा कद है कि देवेंद्र फडणवीस को आज आके ये बचाव करना पड़ा, ये डिफेंस देना पड़ा कि नहीं, जब भी महाराष्ट्र की लिस्ट आएगी तो उसमें सबसे टॉप नाम होगा। ये चीज का जो आपने राजनीतिक पर्याय पूछा कि क्या इसका इंपैक्ट क्या है या इस, इससे हम क्या एक वन लेसन लें, तो वन लेसन यही है कि भाई BJP के पास में nitin gadkari का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। लोग पूछते हैं दूसरे पॉलिटिशियन के बारे में कि ये पॉलिटिशियंस को टिकट नहीं दिया तो इनके पास क्या ऑल्टरनेटिव है। Gadkari साहब के समय चीज एकदम चेंज हो गई है। अब भाजपा से पूछा जा रहा है कि Gadkari साहब को यदि टिकट नहीं दिया तो आपके पास में ऑल्टरनेटिव क्या है, कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। तो मजबूरी में इनको टिकट देना ही पड़ेगा, भले मोदी और शाह की जोड़ी इनको कितना भी नापसंद करे उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जी नीरू जी।
लेकिन आपको क्या लगता है कि uddhav thackeray का जो ऑफर है उस ऑफर को nitin gadkari एक्सेप्ट कर सकते हैं? क्योंकि अ, मुझे याद है और पिछले प्रोग्राम में भी हमने इसकी इसकी चर्चा भी की थी कि nitin gadkari ने ये कहा कि देखिए मैं मर जाना पसंद करूंगा लेकिन कांग्रेस में नहीं जाऊंगा। लेकिन यहाँ पर ऑफर आया है uddhav thackeray की तरफ से, जो कि बात हमने उस दिन डिस्कस की थी कि वो शिवसेना में चाहे तो वो जा सकते हैं। तो उसके चांसेस आपको कितने लगते हैं कि अगर मान लीजिए कि BJP ने उनका इसी तरीके से अपमान किया और जो कि कर भी रही है, तो चांसेस क्या लगते हैं कि क्या वो uddhav thackeray के साथ जा सकते हैं?
देखिए, ये सब डिपेंड करता है कि आप इनको टिकट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। आप एक बात को समझिए, nitin gadkari को टिकट नहीं दे के BJP अपने पैर पे कुल्हाड़ी मेरे ख्याल से तो नहीं मारेगी, ठीक है, 99% नहीं मारेगी, 1% चांस यदि मार दिया तो पूरे इलेक्शन के समीकरण बदल जाएंगे, पूरे इलेक्शन के समीकरण बदल जाएंगे। विदर्भा की 10 सीट, महाराष्ट्र की 48 सीट और भारत के अंदर में 545 सीट, सभी पे समीकरण बहुत तेजी से बदलेंगे। क्योंकि देखिए Gadkari जी की फैन फॉलोइंग जो है और उनको ये तो शिवसेना उद्धव गुट ने जाहिर कर ही दिया, और जिस तेजी से देवेंद्र फडणवीस जिनको इतने सालों से खड़ा किया जा रहा है nitin gadkari के समकक्ष लाने के लिए, वो भी बचाव करने आए हैं और उन्होंने स्टेटमेंट दिया है। इससे आप समझ जाइए कि भाजपा के अंदर में कितना ज्यादा मतलब करंट्स जो हैं वो आप समझिए कि इंटरनली पार्टी के अंदर में कितने ज्यादा हैं। जहां तक आपका सवाल आता है कि वो स्वीकार करेंगे कि नहीं करेंगे, तो क्यों नहीं करेंगे? पॉलिटिकली यदि आप किसी को फिनिश कर दोगे, ठीक है, तो वो सामने वाले आदमी के पास में क्या इसका ऑल्टरनेटिव है, क्या पर्याय है? Gadkari जी 75 साल से भी बहुत दूर हैं, जो जो एज बार इन्होंने रखा है इसमें भेजने के लिए अपना मार्गदर्शक मंडल में, उसके करीब तो नरेंद्र मोदी जी हैं। वो तो एक साल में कायदे से पहुंच जाएंगे, एक डेढ़ साल में मार्गदर्शक मंडल वाली उम्र में, पर Gadkari जी तो अभी उससे दूर हैं, काफी दूर है।
हम्म।
तो ये कहना कि वो नहीं करेंगे, वो क्यों पॉलिटिकल पॉलिटिकली अपने अपने आप को फिनिश होते हुए क्यों देखेंगे? ये तो देखिए क्या है, तो जानवरों के अंदर भी इंस्टिंक्ट होता है कि आप उसके ऊपर अटैक करो तो वो अपने डिफेंस में वो लड़ेगा। तो ये तो एक इंसान की बात है, इंसान तो सबसे चतुर जानवर है। तो यदि आप उनको टिकट काट के उनको पॉलिटिकली फिनिश करने की कोशिश करोगे तो Gadkari साहब बीइंग एन एस्ट्यूट पॉलिटिशियन वो क्यों नहीं इसका जवाब देंगे? मैंने लास्ट टाइम भी बोला था देखिए, और वो बहुत बाकी सारे यूट्यूब चैनल्स ने उसको उठाया और बहुत वायरल हुआ। देखिए क्या है, इस चीज को समझने की जरूरत है, Gadkari जी शिवराज सिंह चौहान नहीं है, Gadkari जी जो है वो वसुंधरा राजे नहीं है।
हम्म।
तो Gadkari जी को यदि आप सोचोगे कि वो बिना बैटल किए हुए, बिना फाइट किए हुए आर्म्स रख देंगे और चुपचाप बैठ जाएंगे, ये कतई नहीं होने वाला। उसके दो कारण है। एक कारण ये है कि Gadkari जी को ये मालूम है कि पूरे एनडीए के 10 साल में जिस व्यक्ति का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है वो वही है, और मोदी हमेशा परफॉर्मेंस की बात करते हैं, तो जिस आदमी का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है उसको वो टिकट का दावेदार कैसे नहीं है या उसको टिकट क्यों नहीं मिलनी चाहिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल उठा उठता है। दूसरी बात, Gadkari जी को जो सपोर्ट आरएसएस का है वो सपोर्ट शायद ही किसी भारतीय जनता पार्टी के अन्य लीडर का होगा। आरएसएस के अंदर में इनकी छवि बहुत अच्छी है, इनका कद बहुत ऊंचा है और इन्होंने अभी तक मतलब आरएसएस के साथ बहुत क्लोजली काम किया है, ठीक है। तो आरएसएस कभी नहीं चाहेगा कि दूसरा शंकर सिंह वाघेला बने। आरएसएस कभी नहीं चाहेगा कि भाई हमारे ही घर में एक दूसरा शंकर सिंह वाघेला हमारे शहर के अंदर में डेवलप हो जाए। जैसा मैंने पिछले एपिसोड में भी आपके बताया था कि नागपुर एक मेव शहर है पूरे इंडिया में आज की डेट में, जहां पर स्टेट प्रेसिडेंट भी उसी शहर से है, जहां से डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी उसी शहर से है, और जहां पे nitin gadkari जैसा हाई प्रोफाइल मिनिस्टर भी उसी शहर से है, और आरएसएस जो कि जननी है BJP की, वो भी उसी शहर में हेडक्वार्टर है। ऐसा कहीं भी नहीं है। और वहीं नागपुर में देखिए अंबेडकर I mean movement बहुत स्ट्रांग है, अंबेडकर वादियों का ये शहर माना जाता है आरएसएस। बहुत मतलब जो जड़ें हैं वो काफी ज्यादा अंबेडकर मूवमेंट की आरएसएस नागपुर के अंदर में आ, मतलब डीपली इंट्रेंच्ड है। अभी हिंदी में क्या बोलेंगे डीपली, मतलब गहरी ये है। तो आप ये समझिए कि आ, किसी भी हालत में ये जो ज्वेल है nitin gadkari रूपक जो आरएसएस के पास में, वो कतई कभी भी BJP के BJP वो नहीं चाहेंगे कि वो BJP से बाहर निकले। और जैसे शंकर सिंह वाघेला ने तो उतना ज्यादा डैमेज पहुंचाया नहीं था, यदि nitin gadkari चले गए तो मैसिव डैमेज हो सकता है भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि इन्होंने स्क्रैच से पार्टी को विदर्भा के अंदर में खड़ा किया है और आज विदर्भा मेन एरिया है भाजपा के डोमिनेंस का।
लेकिन राजीव, हाँ।
जी
नहीं, बट राजीव मुझे ये बताइए कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बात को नहीं समझ रहे हैं कि अगर मान लीजिए nitin gadkari इंडिया अलायंस में चले जाते हैं या फिर uddhav thackeray की पार्टी अगर उन्होंने ज्वाइन कर ली तो वो कितना बड़ा डैमेज BJP को पहुंचा सकते हैं? क्या ये चीज मोदी और शाह नहीं समझ रहे हैं?
बिल्कुल समझ रहे हैं ना, इसलिए तो अभी तक उन्होंने डिनाई कहाँ किया है, उन्होंने डिनाई कहाँ किया है। ये देखिए, जो जैसा कि मैंने लास्ट टाइम ही बताया था वही फिर दोहरा रहा हूं, ये कुछ नहीं एक सिग्नल है कि भाई आप जो है अपने इसमें रहिए, हैसियत के अंदर में रहिए, आप जो है पीएम के समकक्ष आने की कोशिश मत कीजिए, हम आपको वैसा तवज्जो नहीं देते जैसा आप अपने आप को देते हैं, ठीक है। किंतु इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि भाई ये अहम, ये अहंकार जो है, ये घमंड जो है, ये कहीं भारी ना पड़ जाए, क्योंकि इस टाइम आप एक ऐसे आदमी से फाइट कर रहे हो, एक ऐसे आदमी से सी, सीधा मुकाबला कर रहे हो जो आदमी की एक्सेप्टेंस भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी मोदी जी जैसी है और भारतीय जनता पार्टी के बाहर तो मोदी जी से बहुत ज्यादा है, ठीक है, और आरएसएस के अंदर भी अच्छी खासी उनकी एक्सेप्टेंस है।
हम्म।
तो ऐसे लीडर, लीडर के साथ में यदि मोदी और अमित शाह किसी भी तरीके का अन्याय करना चाहें तो वो मुझे लग नहीं रहा कि पार्टी के अंदर से जो आवाजें आएंगी वो ऐसा होने देंगी। ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और यही कारण है कि इन्होंने अभी तक डिनाई नहीं किया है। और देवेंद्र फडणवीस बिना अमित शाह के पूछे हुए कुछ बोलते नहीं है, कुछ स्टेटमेंट देते नहीं है। तो वो जो आज बीच बचाव करने के लिए आए, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं उनको सिग्नल है होम मिनिस्ट्री से भी कि भाई आप ठीक है इस तरीके का स्टेटमेंट दें और एक इंडिकेशन दे दें कि हम टिकट देंगे। देखिए मैं बार-बार वही बात बोल रहा हूं, भाजपा के पास में कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है nitin gadkari के अलावा।
हम्म।
दूसरी जगहों पे नेताओं के पास कोई ऑल्टरनेटिव नहीं रहता यदि भाजपा टिकट नहीं देती। यहाँ पे भाजपा के पास में कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। ये बहुत बड़ा अंतर है, क्योंकि इस आदमी ने बहुत काम किया है और जो भी दूसरे मिनिस्टर्स को दिखाया जाता है कि इनका अचीवमेंट है, इनका अचीवमेंट है, I mean उनके अचीवमेंट में मैंने तो आपको त्रुटियां बताई दी है भाई। मतलब मालदीव और नेपाल जैसे यदि छोटे राष्ट्र आपको आके दिखा रहे हैं तो कहां से आपकी विदेश नीति बहुत सक्सेसफुल है। आप इंडिया में आके कमेंट्स देते हो, यूट्यूब पे छोटे-छोटे रील्स और वीडियोस ये कर देने से किसी चीज का सक्सेस जो है पैरामीटर या वो बैरोमीटर नहीं बन जाता है। सक्सेस तो हमको दिख रहा है ना आजू बाजू में। आज रशिया जो इंडिया का सबसे स्ट्रांग अलाय है वो बोल रहा है कि हम रुपी में पेट्रोल का क्रूड का पेमेंट नहीं लेंगे।
तो विदेश नीति का फायदा क्या हुआ? आपने अमेरिका और यूरोपियन यूनियन को एक तरफ नाराज किया, दूसरी तरफ जिसके लिए नाराज किया वो बोल रहे कि हम रुपी डिनोमिनेटेड पेमेंट जो है हम लेने के लिए स्वीकार नहीं करेंगे।
नितिन, मैं, मैं राजीव वापस nitin gadkari के पॉइंट पर ही आ रही हूँ कि nitin gadkari का फायदा आज किसी न किसी तरीके से आज uddhav thackeray के स्टेटमेंट ने किया है, क्योंकि जो एक अनसर्टेनिटी बनी हुई थी nitin gadkari के टिकट को लेकर और देवेंद्र फडणवीस का बाहर निकलकर आकर बोलना कि वो BJP के बड़े नेता हैं और उनका अब लिस्ट में नाम आएगा, अ, क्या uddhav thackeray के स्टेटमेंट ने कम से कम nitin gadkari के लिए ये चीज पक्की कर दी कि अब उनको टिकट मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि अभी तक ये चर्चा हो रही थी कि पता नहीं उनको टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इस ऑफर के पास बाद जो अभी आज ऑफर आया है तो एटलीस्ट ये अनसर्टेनिटी खत्म हो गई कि उनको टिकट नहीं मिलेगा, टिकट तो उनको मिल, मिली, मिल ही रहा है, ऐसा लगता है।
हंड्रेड परसेंट जो आपने बोला वही बात है। uddhav thackeray के इंडिकेशन, uddhav thackeray के स्टेटमेंट से ये प्रूव हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी के अलावा इंडिया अलायंस और कई पार्टियां जो इंडिया अलायंस के अंदर में हैं वो इच्छुक है nitin gadkari को अपने साथ में लाने के लिए, ठीक है। तो ये, ये जो uddhav thackeray ने जो स्टेटमेंट दिया है वो उसी चीज का परिचायक है और इससे भाजपा के अंदर बहुत ज्यादा आंधी तूफान मचा हुआ है। आप इस बात को समझिए, ये इस तरीके से डिप्टी चीफ मिनिस्टर, इस तरीके से देवेंद्र फडणवीस जो उनका कॉम्पिटिटर मतलब जिसको माना जाता है वो बीच बचाव करने आ रहा है।
हम्म।
इससे आप समझ जाइए कि अंदर कितनी बेचैनी है, ठीक है, कितनी बेचैनी। कोई भाजपा के स्पोक पर्सन ने नहीं स्टेटमेंट दिया, ये देवेंद्र फडणवीस ने स्टेटमेंट दिया।
हम्म।
तो ये कौन व्यक्ति स्टेटमेंट दे रहा है ये भी बहुत कुछ आपको इंडिकेशन या हिंट दे देता है। तो जहां तक मुझे लग रहा है एक या दो दिन में nitin gadkari का नाम जो है भारतीय जनता पार्टी अनाउंस कर देगी, कर देना चाहिए। नहीं करेगी तो उनको ही तकलीफ जाएगी, क्योंकि नागपुर जो है वो फर्स्ट पोल में जो लास्ट टाइम भी हुआ था वैसे ही इस बार भी ऐसे चांसेस हैं कि Nagpur first poll, first phase में ही पोल्स में जाएगा, इलेक्शन में जाएगा, क्योंकि नागपुर में बहुत ज्यादा गर्मी बढ़ जाती है मिड मार्च से, गर्मी अभी शुरू हो गई है। तो अप्रैल मतलब जितनी जल्दी करा देंगे उतना ज्यादा वोटर टर्नआउट होगा। जैसे जैसे डिले होगा अप्रैल एंडिंग मई में जाएगा, वोटर टर्नआउट बहुत कम होगा। तो समय कम है, एक महीने के आसपास का समय बचा है। मुझे लगता है कि ये लोग जो भी अभी नेक्स्ट लिस्ट निकालेंगे उसमें nitin gadkari का नाम अनाउंस कर देंगे। यदि नहीं किया तो भाजपा को काफी नुकसान हो सकता है। जी नीलू।
लेकिन राजीव, एक और खबर जो कि बहुत चर्चा में है कि uddhav thackeray ने इस तरीके का बयान इसलिए दिया क्योंकि uddhav thackeray को अब अगर BJP में आना है तो वो nitin gadkari का इस्तेमाल करेंगे। तो क्या ये एक ट्रेड ऑफ चल रहा है nitin gadkari और uddhav thackeray के बीच में? क्योंकि आज इसको लेकर भी बहुत सारे लोग चर्चा कर रहे हैं ट्विटर पर कि हो सकता है कि uddhav thackeray BJP में आना चाह रहे हों और इस वजह से वो nitin gadkari का नाम ले रहे हैं और nitin gadkari को यूज करके वो हो सकता है कि BJP में आ जाए। इसकी संभावना आपको कितनी लगती है?
uddhav thackeray क्यों BJP में आना चाहेंगे भाई?
भाई जिस आदमी के मुंह पे तमाचा मारा गया, उसकी पार्टी दो हिस्से में तोड़ दी गई है और उनके बहुत ही जूनियर मतलब व्यक्ति को चीफ मिनिस्टर बना के पिछले दो ढाई साल से रखा गया है, uddhav thackeray क्यों आएंगे? uddhav thackeray बहुत ही स्वाभिमानी आदमी है, स्वाभिमानी व्यक्ति है। वो अपनी शर्त पे जहां भी जाना हो अपनी शर्त पे जाएंगे या रहेंगे। वो इस तरीके से आना चाहते स्टेटमेंट दे के आएंगे, ये ये इंटरप्रिटेशन ही अपने आप में जो है बहुत ही हास्यास्पद है।
हम्म।
uddhav thackeray को यदि आना रहा, ठीक है, तो सबसे पहले तो जब तक दंडित नहीं किया जाएगा ये जो तोड़ के गए, जो शिवसेना गए हैं, वो सवाल ही नहीं उठता कि uddhav thackeray आएंगे। हाँ, एक चीज हो सकती है कि जो ये धड़ा टूटा है चीफ मिनिस्टर का शिंदे का, ये जिस तरीके से लोकसभा की सीट पे अमित शाह के लिए परेशानी खड़ा कर दिया इन लोगों ने कि उन्होंने बोला कि नहीं हमको 21 सीट से कम चाहिए ही नहीं, फिर बाद में 18 पे आए ऐसे सुनने में आया, और अमित शाह 15 सीट से ज्यादा देना नहीं चाहते, बोला है कि 13 आपके लोकसभा एमपी हैं, हम दो और आपको बढ़ा के दे देते हैं। तो जिस तरीके से वो लोग नाको चने चबवा रहे हैं अमित शाह को, जो अमित शाह ने सोचा भी नहीं था, तो उनको ये समझ में आ रहा है कि भाई ये तो uddhav thackeray के साथ में मेरा कन्वर्सेशन इससे ज्यादा स्मूथ होता था, मैं आसानी से बात कर लेता था, यहाँ तो मेरे को मतलब मेरे आने के बावजूद भी मानने को तैयार नहीं।
हम्म।
इसलिए देखिए अमित शाह परसों आके गए हैं, पर सीट का अनाउंसमेंट ना कल हुआ ना आज हुआ, और शायद कल भी होगा कि नहीं होगा, हो गया तो बहुत अच्छी बात है, परंतु ये uddhav thackeray जाने के लिए तैयार है उसके कारण नहीं होगा।
हम्म।
ये भाजपा बौखलाई हुई है कि भाई ये जो शिंदे गुट है जिसको हम सोच रहे थे कि ये छोटे ब्रदर की तरह रहेंगे, ये तो हमको डिक्टेट कर रहे हैं।
हम्म।
तो अगर हमको डिक्टेट होना ही है तो हम उद्धव से होंगे भाई, इनसे क्यों डिक्टेट होंगे, इनको तो ये तो हमारे दम पे चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं।
बिल्कुल।
तो ये इंटरप्रिटेशन जो है कि uddhav thackeray जाना चाहते हैं, ऐसा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को समझ में आ रहा है कि भाई uddhav thackeray बहुत मैच्योर है in comparison with the faction with which right now BJP is dealing with.
hmm. Hmm.
जी।
तो अब जो मेरा आखिरी सवाल है आपसे वो यही है कि nitin gadkari को लेकर ऐसा लग रहा है कि जो ऑफर uddhav thackeray ने दिया है उससे nitin gadkari को लेकर जितनी भी अनिश्चितता थी, अनसर्टेनिटी थी, वो खत्म हो गई है। लेकिन nitin gadkari क्या हम्बली उस चीज को एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि उनको ये लग रहा था और उनके जो प्राइम मिनिस्टरियल एम्बिशंस है वो छुपे नहीं है, तो क्या वो अभी भी अपने तरीके से लॉबी कर सकते हैं कि भाई उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए, या फिर वो वेट करेंगे कि BJP के कितने नंबर्स आते हैं? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि BJP के कितने सीट्स आएंगे, उस हिसाब से फिर वो अपना अगला मूव डिसाइड करेंगे। तो अभी क्या वो उनका वेट एंड वॉच गेम रहेगा, या फिर उनके पास एक विकल्प तो खुला हुआ ही है कि वो इंडिया अलायंस में जा सकते हैं, MVA ऑलरेडी उनको ऑफर दे रहा है।
देखिए, ये जो आपने सेकंड वाली बात बोली ना, ये मेरे को ज्यादा कारगर लग रही है कि ये पूरा खेल जो है चुनाव के बाद के लिए है। जो nitin gadkari को जो इतने पैतरे दिखाए जा रहे हैं दिल्ली से, उसका रीजन ही ये है कि जो कैलकुलेशन बोला जा रहा है कि यदि BJP 200 से 220 के बीच में सिमट गई, जिसके बहुत ज्यादा चांसेस है कि 220 तक सिमट जाए, तो ये 272 तक की संख्या लाने के लिए जो एकमेव चेहरा है भारतीय जनता पार्टी के अंदर, यदि ये सरकार बनाना चाहे तो, तो वो सिर्फ और सिर्फ nitin gadkari है।
हम्म।
nitin gadkari के ही चेहरे पे दूसरे जो छोटे-छोटे राजनीतिक दल हैं, क्षेत्रीय पार्टियां हैं, वो शायद विद कैविएट शायद वो शायद सपोर्ट दे सकती हैं। तो यही डर मोदी और अमित शाह को सता रहा है। वो पहली बात तो ओवर कॉन्फिडेंट है, वो सोच रहे हैं कि भाई हम पूर्ण बहुमत ले आएंगे, पर जिस तरीके से सिचुएशन तेजी से बदल रही है दिल्ली के अंदर में, हरियाणा के अंदर में, उत्तर प्रदेश के अंदर में, झारखंड के अंदर में और सबसे ज्यादा बिहार के अंदर में, उससे इनका कॉन्फिडेंस डगमगा गया है। और महाराष्ट्र को ये किसी भी तरीके से मतलब वहां पे कम होती हुई सीट देख नहीं सकते हैं। देखिए 48 लोकसभा सीट में से 41 सीट जो थी वो आपके शिवसेना और BJP अलायंस ने जीता था। एक नवनीत राणा जी जो अमरावती से, तो वो भी अभी BJP के साथ, तो 42 आप मान लीजिए। छह सीट जो थी, छह सीट आपके अपोजिशन पार्टीज के पास में थी, जिसमें कांग्रेस के पास सिर्फ एक सीट थी। तो ये आप समझिए कि किसी भी तरीके से ये 42 के नीचे जाना एफर्ट कर नहीं सकते हैं, क्योंकि इनको दिख रहा है कि दिल्ली में हमको लॉस हो सकता है, हरियाणा में लॉस हो सकता है, बिहार में मैसिव लॉस हो सकता है, झारखंड में लॉस हो सकता है, यूपी में लॉस हो सकता है, तो ये और कर्नाटका में लॉस हो सकता है। तो ये पांच छह स्टेट के जो लॉस हैं उसकी आप भरपाई कहां से करोगे, वो कहां से भरपाई करोगे?
वो कहाँ से रिकवर? बिल्कुल।
तो 220 का आंकड़ा भी यदि छूते हैं तो सिर्फ और सिर्फ nitin gadkari, और उसमें महाराष्ट्र का लॉस ऐड हो गया तो आप तो समझिए फिर तो 200 पे अटक जाएंगे, फिर तो सरकार BJP की बनना पॉसिबल ही नहीं है।
हम्म।
तो ये, ये चाहते नहीं है, महाराष्ट्र को उससे अलग रखना चाहते हैं, इसीलिए किसी भी तरीके का डिस्टर्बेंस अभी क्रिएट कर नहीं रहे हैं एनवायरनमेंट में, कि डिस्टर्बेंस यदि क्रिएट हुआ तो जो 6-7 स्टेट्स के मैंने आपको नाम गिनाए उसमें महाराष्ट्र भी ऐड हो जाएगा। इनको समझ में आ रहा है कि हरियाणा में पूरी सीट्स मिलने नहीं वाली है, दिल्ली में पूरी सीट्स मिलने नहीं वाली है, बिहार में जैसे 40 में से 39 मिला तो वो मिलने नहीं वाला है, आपका गुज-, अ, राजस्थान में जो फुल आउट ऑफ फुल मिला था 25 आउट ऑफ 25 वो मिलने नहीं वाला है, गुजरात में 26 आउट ऑफ 26 जो फुल मिला था उसके भी चांसेस कम है, मध्य प्रदेश में जो 29 में से 28 मिला था उसके भी चांसेस कम है कि वहां भी दो तीन सीटों का लॉस हो सकता है। तो ये जो लॉसेस होंगे कर्नाटका में जो आपको 28 में जो 24 मिले थे उसके तो दूर दूर तक चांसेस नहीं दिख रहे कि वैसा स्कोर मिले। तो ये जो लॉसेस आप करेंगे ये सारे स्टेट्स में, उसकी भरपाई कहां से करेंगे? और अगर महाराष्ट्र भी 48 में से 42 जो मिला था, 42 के नीचे जाते हुए यदि दिखा तो उसकी भरपाई कहां से होगी? तो ये जो तो 303 से ही कटेंगे ना सारे के सारे।
हम्म। हम्म।
तो ये रीजन है, ये रीजन है कि ये, आई मीन इस मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डालने वाली सिचुएशन है।
बिल्कुल।
Gadkari जी को जो है मुझे नहीं लगता कि डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे uddhav thackeray के बोलने के बाद में, तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जी नीलू जी।
चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, फीडबैक दीजिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ News Launcher पर। Thank you.